गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल हमने क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज वाला टॉपिक पढ़ा था, उसी पर बेस्ड आज हम क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, एक चालक पर वन कूलाम का ऋणावेश है, इस पर सामान्य अवस्था में कितने इलेक्ट्रॉन अधिक हैं? तो इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम कैसे करेंगे देखिए। यहाँ पर चालक पर आवेश दिया हुआ है वन कूलाम का so Q will be equal to one coulomb. और हमें पता है कि E बराबर कितना होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, जो कि इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है। तो हमें क्या फाइंड करना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फाइंड करने हैं। तो हमने क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज वाले पोर्शन में फॉर्मूला पढ़ा था Q equal to N E वाला, तो यहाँ पे यही फॉर्मूला अप्लाई होगा Q equal to N E। यहाँ से n फाइंड कर लेंगे, N equal to Q upon E। Now put the value of Q and E in this equation. Value put करने के बाद हमारा आंसर कितना आ जाएगा, six point two five into ten to the power eighteen. अब यहाँ पे हम ये देखेंगे कि चालक पर क्या है, ऋणावेश है। दैट मीन्स ऋणावेश होने का मतलब क्या है कि चालक पर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है। दैट मीन्स आंसर क्या हो जाएगा, चालक पर six point two five into ten to the power eighteen इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन इज, एक चालक पर two point four into ten to the power minus eighteen coulomb धनात्मक आवेश है, इस पर कितने इलेक्ट्रॉनों की अधिकता अथवा कमी है? तो इस क्वेश्चन में आपको आवेश गिवन है Q equal to two point four into ten to the power minus eighteen coulomb और E की वैल्यू आपको ऑलरेडी नोन है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो आपको n की वैल्यू फाइंड करनी है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फाइंड करने हैं, कितने अधिक हैं या कितने कम हैं। तो आपको फॉर्मूला पता है Q equal to N E, यहाँ से n की वैल्यू निकाल लोगे, N equal to Q upon E। Now put the value of Q and E into this equation. Value put करने के बाद आपका कित क्या आ जाएगा answer, fifteen, N equal to fifteen आ जाएगा। दैट मीन्स क्वेश्चन में गिवन है चालक पॉजिटिवली चार्ज्ड है, दैट मीन्स धनात्मक आवेश है। इसका मतलब क्या हुआ कि चालक में इलेक्ट्रॉनों की कमी है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चालक में पंद्रह इलेक्ट्रॉनों की कमी है।